तो guys कैसे हैं आप सब? Welcome back to a new special video और आज की वीडियो में आप सभी से बात करने वाला हूँ OnePlus 8 की series के बारे में जो की 14th of April 2020 का launch होने वाली है CEO Pete ने कई बात confirm की है कि इस बार के OnePlus 8 की series online launch event के माध्यम से 14th of April को launch होगा तो live event होगा YouTube पर आप सभी देख देखिये जरूर देखना और जो भी specification उस launch event में बताई जाने वाली है मैं आपको वो specification 4-5 दिन पहले ही आज आज आपको बताने वाला हूँ गाइज तो गाइज शुरू करते हैं वीडियो को बिना टाइम का वाइज सारी कंफर्म स्पेसिफिकेशन के बारे में आज हम बात करेंगे OnePlus 8 and 8 Pro की तो गाइज दो फर्स स्पेसिफिकेशन कंस विद डिस्प्ले तो गाइज पहले हम डिस्प्ले की बात कर लेते हैं दोनों ही स्मार्टफोन की OnePlus 8 की जो डिस्प्ले होने वाली है वो होगी 6.55 इंचिस की सूपर एमोलेड 90 हर्स रिफ्रेश रेट के साथ आने वाली FHD Plus Resolution के साथ आएगी हमारी OnePlus 8 की डिस्प्ले और दोनों ही डिस्प्ले में इस बार पंच होल कैमरा इंट्रोड्यूज हुआ है यानि की लेफ्ट टोप कोर्नर के उपर कैमरा प्लेस होगा इस बार डिस्प्ले में OnePlus 8 की दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर आपको स्क्रीन पर दिख भी रहा होगा और गाईज OnePlus 8 Pro की डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो वो आती है 6.78 इंचिस की सूपर एमोलेड 120 हर्ट्स रिफ्रेश डेट के साथ आने वाली क्वाड एच्डी प्लस रिजोल्यूशन के साथ यानि की काफी डिफ्रेंस है नंबर ओफ पिक्सल्स के बीच दोनों ही डिस्प्ले के अंदर तो क्लैरिटी जो है OnePlus 8 प्रो की ओवियसली काफी अच्छी होगी तो आगे बढ़ते हैं हम CPU के उपर दोनों ही स्मार्टफोन के अंदर हर बार की तरह लेटेस्ट स्नापड्रेगन चिपसेट इंट्रोड्यूश किया जा रहा है OnePlus 8 की सीरीज यानि की OnePlus 8 and 8 Pro दोनों के अंदर सेम प्रोसेसर है जो की है स्नापड्रेगन का 865 5G चिपसेट के सा बात आएगा इस बर दोनों ही फोन स्मार्टफोन 5G होंगे तो गाइस अगर हम बात करें इनकी स्टोरेज के बारे में तो इस बार वन प्लस दे रहा है 8GB और 12GB RAM वेरियंट दोनों ही स्मार्टफोन में चाहे वह OnePlus 8 या 8 Pro हो तो 6GB RAM का इस बार कोई लोचा नहीं है दोनों ही दोनों ही फोन से 6GB RAM का वेरियंट हटा दिया गया है और गाइस 8GB RAM और जो 12GB RAM OnePlus 8 के अंदर आएगी वह होगी LPDDR4 और OnePlus 8 Pro के अंदर जो 8GB और 12GB RAM आएगी वह होगी LPDDR5 तो इन दोनों RAM की पफोर्मेंस में काफी फरक होगा इस बार पर LPDDR5 बेसिकली कम पावर कंस्यूम करन करने के लिए OnePlus 8 Pro के अंदर LPDDR5 RAM इंट्रोड्यूस की जारी है जो कि 45% कम बैटरी कंजूम करेगी LPDDR4 से तो यह बहुत ही अच्छा स्टेप है OnePlus की तरफ से बैटरी को बचाने के लिए बैटरी की ही अगर हम बात करें तो OnePlus 8 में आती है 4300 mAh की बैटरी और OnePlus 8 Pro जो की एक बड चार्ज 30T का सपोर्ट है 30W सूपर फास्ट चार्जिंग दोनों ही स्मार्टफोन में इस बार होगी पर यहां पर एक डिफ्रेंस है कि OnePlus 8 के अंदर वायलेस चार्जिंग नहीं है एंड OnePlus 8 Pro में वायलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट है मोर ओवर OnePlus 8 Pro में रिवर्स वायलेस चार्जिंग भी दी गई है 3W तक की तो अगर आप जैसे की Apple ने इस बरभी तक इंट्रोड्यूस नहीं की रिवर्स वायलेस चार्जिंग अपने स्मार्टफोन में बट OnePlus ने OnePlus 8 Series के अंदर रिवर्स वायलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट कर दिया है तो काफी अच्छा स्टेप है यह OnePlus की तरफ से और वन प्लस की तरफ से एक और अनौंसमेंट आई है कि इस बार वन इस बार से वन प्लस 60 हर्ट को बाई बाई कह रहा है और अब आने वाले किसी भी अपकमिंग वन प्लस स्मार्टफोन के अंदर 60 हर्ट रिफ्रेश रिट हमको नहीं देखने को मिलेगा हमें सिर्फ 90 हर्ट मिनिमम 90 हर्ट तो मिलेगा ही मिलेगा और उस से उपर 120 हर्ट हो सकता है वो तो कईज अब बात कर लेते हैं वन प्लस 8 सीरीज के कैमरा के बारे में तो वन प्लस 8 में इस बार 3 कैमरा सेट अप इंट्रोड्यूस होगा वर्टिकल डिजाइन के साथ जो की 70 में सर्कुलर आता था इस बार अवोईड करते हुए वर्टिकल डिजाइन को अपनाया है वन बाता प्लस ने अपने 8 series के कैमरा के लिए ओन प्लस 8 में जो 3 कैमरा रहे हैं वह हैं 48 Megapixel प्राइमरी कैमरा 16 Megapixel का अल्ट्रावाइट कैमरा एंड़ थर्डवन इस 2 Megapixel Macro Lens और जो OnePlus 8 Pro के अंदर है वो है four camera setup तीन वर्टिकल में and the fourth one will be अलग दो फॉर्थ और जो फॉर्थ camera है वो थोड़ा अलग वो अलग होगा तीन camera के लाइन से और गाइस जो OnePlus 8 Pro का camera है OnePlus 8 Pro में 48 Megapixel का primary camera है 48 Megapixel का ultrawide camera and जो अगला है वो है 8 Megapixel का telephoto camera and the other one will be the 5 Megapixel for color filter और गाइस इस बार OnePlus 8 Pro के अंदर लेटेस्ट टेकनोलोजी इंट्रोड्यूज की जा रही है लेजर फोट फोकस के साथ जो की focusing ability को cameras की काफी अच्छा बना देगा और ओटो फोकस काफी अच्छा था था वन प्लस का पहले से ही और इस बार लेजर ओटो फोकस तो धमाल मचा देगी देखते हैं कि हमें क्या नया नया देखने को मिलता है इस बार और गाइस जो front camera है वह 16 Megapixel का दोनों स्मार्टफोन के अंदर चाहे वह OnePlus 8 और या 8 Pro series जैसे कि मैंने आपको बताया कि 5G तो होगी ही एंड मोर ओवर इसके साथ Wi-Fi 6 का support दिया जा रहा है अब तक Wi-Fi 5 तक हमारे पास अविलेबल था OnePlus में भी और बाकी सारे phones में and OnePlus इस पर लेकर आया Wi-Fi 6 की technology and moreover Bluetooth 5.1 तो गाइस बात कर लेते हैं इनके colors की OnePlus 8 में इस बार 3 new colors introduced हुए है जो की है Onyx Blue, Glacial Green and Interstellar Glow वह एक नया color है जो की Samsung के आमें Note 10 में भी देखने को मिला था OnePlus 8 Pro के अंदर अगर हम बात करे तो उसमें भी यही तीन colors introduced होंगे बट एक color है डिफरेंट है OnePlus 8 से तो जो सेम है वो है Onyx Black और Glacial Green और जो अलग है वो है Ultramine Blue तो गाइस अकर हम इनकी बात करें pricing की तो प्राइस होंगे इनके 40,000 से अबाव OnePlus 8 के लिए और 45-46,000 तक OnePlus 8 का प्राइस जा सकता है दोनों वेरियंट के लिए 8GB और 12GB RAM के साथ और OnePlus 8 Pro का जो प्राइस है वो 57-58,000 से कम रहेगा 50-58 या नहीं कि अगर आप जादा से जादा 60 बट उससे कम ही रहेगा क्योंकि इतना जादा OnePlus अपने प्राइस को इंक्रीज नहीं करेगा बट प्राइस इंक्रीज करने के लिए एक रीजन यह भी है क्योंकि इस बर जो स्नैप्राइब्रेगन का 865 चिप सेट है वो काफी एक्सपेंसिव है कमपनी के लिए भी खरीदना इसको इसको एक्सपेंसिव पढ़ता है तो क्राइस तो ओविएसली इंक्रीज होना ही था बट इतना इंक्रीज नहीं होगा बट हां 45,000 तक फोट वन बसेट जाएगा आप इतना मान लीजिए और 56,000 तो 58,000 के नीचे रहेगा वन प्लस 8 प्रो का प्राइस तो यह थी प्राइस और अवैलिबिलिटी के अगर हम बात करें तो 14 जैसे की यह लॉंच हो रहा है बट 21 ओफ एपरेल को पर्चेज करने के लिए वर्ड वाइड अविलेबल हो जाएगा वन प्लस 8 स्मार्ट बट इंडिया में हाला थोड़े डिफरेंट है क्योंकि अभी लोगडाउन चल रहा है तो पता नहीं कि 21 तक लोगडाउन खुले गए नहीं अगर 15 को लोगडान खुल जाता है तो 21 को पर्चेज कर सकते हैं अगर नहीं खुलता तो आपको थोड़ा और वेट करना पड़ स मुझे कमेंट सेक्शन में बताईएगा और गाईज अगर आप नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब बटन दबा के जाहिएगा नीचे लाल गलर का बटन है उसे लिट करके जाहिएगा तो गाईज मिलते हैं आप सेगली वीडियो में तब तक के लिए स्टे सेफ से हेल्थी और लोकडाउन का पालन करते रहिए तो मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए have a good day and bye